मेहंदी तो आपने हाथों में कई बार लगाई होगी, क्या आपने मेहंदी इस तरीके से सेलो टेप पे लगा के कभी यूज़ किया है? नहीं किया तो चलिए आज मैं आपको इसका बहुत ही मज़ेदार यूज़ बताती हूँ। इसके अलावा बहुत सा, बहुत सारे मज़ेदार tips इसमें आपको देखने को मिलेंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और कौन से सिटी से आप देख रहे हैं ये भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो चलिए बिना देर करते हुए स्टार्ट करते हैं अपनी इस टिप से। मेरा सबसे पहला टिप है इस तरीके से गिफ्ट पैकिंग को लेके। विधि को बर्थडे में जाना था कहीं पे, लेकिन उसके पास पैकिंग पेपर नहीं थे और सडनली मैं भी कहाँ से लाऊं रातों रात, तो मैंने एक बहुत ही अच्छा ट्रिक लगाया। तो उसके लिए मैंने क्या किया कि इस तरीके से ये जो हम लोग वेफर बिस्किट वगैरह लाते हैं ना, ठीक उसी का कवर मैंने इस तरीके से इससे निकाल लिया। उसके बाद इसको इस तरीके से कैंची से कट करके एक अच्छा सा इस तरीके से पेपर तैयार कर लिया। तो ये देखिए एकदम हल्के हाथों से करना है, क्योंकि ये जो पेपर है काफ़ी सॉफ्ट रहते हैं और कैंची से थोड़ा सा भी आप ज़ोर से करना चाहोगे या हाथों से करोगे तो ये तुरंत फट जाता है। तो ध्यान रखिए एकदम हल्के हाथों से आपको इस तरीके से कट लगाना है। उसके बाद आपको इस तरीके से इसको प्रॉपर शेप कट कर लेनी है। अब हम क्या करेंगे, ये जो गिफ्ट है हमें जो भी गिफ्ट पैक करने के लिए लिया था उसे इस तरीके से रख देना है और इस पेपर को उल्टा करके इस तरीके से इसे अच्छे से पैक कर देना है। इमरजेंसी में बहुत काम आता है ये वाला टिप। मैं तो कई बार ये टिप को यूज़ कर चुकी हूँ कि आपने भी कभी इस तरीके से जुगाड़ लगाया है, देसी जुगाड़, तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो तो ये देखिए इस तरीके से हम इसमें सेलो टेप लगा देंगे। ध्यान रहे कि अंदर का जो येलो वाला पार्ट है वो दिखे नहीं। अभी मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ, इसलिए थोड़ा बहुत वहाँ पे शायद दिख रहा है, लेकिन जब भी आप पैक करेंगे तो एकदम प्रॉपर पैक कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। उसके बाद उसके ऊपर थोड़ा सा फैंसी लुक देने के लिए इस तरीके से रिबन वगैरह कुछ भी आप टाई अप कर दीजिए। तो ये हमारा इमरजेंसी में एकदम देसी जुगाड़ बन के रेडी है। तो ये देखिए इस तरीके से, और इसे थोड़ा सा अच्छे से फिनिशिंग दे दीजिएगा। तो कोई छोटा मोटा इस तरीके से पैक करना हो तो एकदम परफेक्ट है। विधि को तो काफ़ी पसंद आया, वो चौंक गई कि इतनी जल्दी मम्मी ने बिना पैकिंग पेपर किस तरीके से इसे पैक किया।
तो देखा आपने, अगर हमारे पास पैकिंग पेपर भी नहीं हो तो हम लोग ऐसा देसी जुगाड़ लगा सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट टिप की तरफ। अक्सर कई बार क्या होता है कि जब भी हम मेहंदी लगाते हैं तो बाई मिस्टेकली ये जो मेहंदी का कोन का पॉइंट है उस तरीके से मोटा कट जाता है। उस टाइम हमें समझ में नहीं आता कि हम अब क्या करें। तो उसके लिए भी एक देसी जुगाड़ बताती हूँ। आपको ले लेना है इस तरीके से सेलो टेप, और सेलो टेप को इस तरीके से थोड़ा सा स्लांटिंग रखना है कोन के पॉइंट से, और धीरे धीरे इस तरीके से इसे रोल कर लेना है ताकि ये जो आगे वाला पार्ट है थोड़ा पॉइंटेड हो जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हमें आगे वाला पॉइंट को इस तरीके से कोन के जैसे थोड़ा पॉइंटेड बना के इसे बना लेना है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा सेलो टेप है उसे कट कर लेना है और आगे का जो पॉइंट है आपको जितना पतला चाहिए उस तरीके से आप कट कर लीजिए, बहुत ज़्यादा फिर से मत कट कर लेना।
तो ये देखिए इस तरीके से हमारा कोन का आगे का पॉइंट बन गया है। अब मैं देखिए आपको निकाल के दिखाती हूँ कितना पॉइंटेड इस तरीके से जितना पतला हमें चाहिए इस तरीके से हम मेहंदी का कोन निकाल सकते हैं। तो कैसा लगा आज का ये दूसरा टिप ज़रूर। चलिए बढ़ते हैं हम हमारे अगली टिप की तरफ। अक्सर कई बार क्या होता है कि हम बारह महीना छः महीने में जब भी हम मेडिसिन का इस तरीके से एक्सपायरी डेट वगैरह चेक करते हैं तो कई मेडिसिन में इस तरीके से काफ़ी बारीक अक्षर में लिखा रहता है जिसे आंखों से देखना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। उस टाइम आप क्या कर सकते हो, आपको ले लेना है अपना मोबाइल। मोबाइल फ़ोन को इस तरीके से उसका कैमरा ऑन कर लेना है या फिर आप फ़ोटो भी क्लिक कर सकते हो। कैमरा ऑन करने के बाद आपको करना क्या है कि आपको उंगलियों से इस तरीके से थोड़ा सा जूम कर लेना है। जूम करने के बाद आप देख पाओगे जो प्रिंट है काफ़ी बड़े अक्षर में दिखने लग जाएंगे और एकदम आसानी से आप इसका प्रिंट पढ़ पाओगे। तो इस तरीके से आप इसे भी आप एक अच्छा सा जुगाड़ बना के अपना काम निकाल सकते हो। क्या आप भी इन टिप को पहले से ही फॉलो करते हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि मैं तो इन टिप को काफ़ी सालों से फॉलो करती आई हूँ और काफ़ी अच्छा भी लगता है। जो भी नया देखते हैं उनको भी ये काफ़ी टिप पसंद आते हैं मेरे। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ज़रा सी भी tips आपको पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऐसे ही मज़ेदार tips, रेमेडीज़ आपको मेरे चैनल में देखने को मिलते रहेंगे।